Artificial intelligence AI.
आज के टाइम पर एआई एक काफ़ी बड़ा रोल प्ले करता है हमारे लाइफ को थोड़ा सा आसान करने में और सबसे इम्पोर्टेंट हमारा टाइम बचाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। और आपने ये सुना ही होगा कि टाइम is money. Well, मेरा मानना ये है कि time is much more valuable than money and I am sure कि काफ़ी लोग मेरी बातों से सहमत होंगे। अगर कहीं मेरे 40-50 रुपये वेस्ट हो जाए या एक्स्ट्रा चले जाए तो मुझे इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट वहीं कहीं अगर मेरे 40-50 मिनट वेस्ट हो जाए तो मेरा दिमाग ख़राब हो जाता है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है ये हमारे इंडस्ट्री में भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, स्पेशली graphic design और एनिमेशन में। अब इसका मतलब ये नहीं है कि एआई जो है ये ग्राफिक डिज़ाइनर्स को ही रिप्लेस कर देगा, बिल्कुल भी नहीं। AI is more like a design partner जो आपकी हेल्प करता है आपके काम को और भी ज़्यादा आसान करने में एंड साथ ही साथ टाइम भी बचाता है। टाइम बचाने से याद आया कि आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा पांच ऐसे अमेजिंग और सुपर यूजफुल AI tools जो आपको काफ़ी हेल्प कर सकते हैं एज अ graphic designer. तो इसी के साथ चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, सो इससे पहले मैं आज का ये वीडियो स्टार्ट करूँ, एक बात बता दूँ कि आज के इस वीडियो में मैं जो भी टूल्स या वेबसाइट्स के बारे में मेंशन करूंगा ये वो वेबसाइट्स है जो मैं पर्सनली खुद यूज़ करता हूँ। इसमें से कोई भी वेबसाइट या टूल स्पॉन्सर्ड नहीं है, ठीक है। स्पॉन्सर्ड होता तो सही होता, बट नहीं है, बट कोई बात नहीं, ठीक है। तो सबसे पहली जो वेबसाइट है या टूल आप जो भी चाहो इसे कह सकते हो जिसके बारे में मैं बताना चाहूँगा वो है पिकविश डॉट कॉम। ये एक बैकग्राउंड रिमूवल वेबसाइट है एंड I am sure आपने ऐसे हज़ारों बैकग्राउंड रिमूवल वेबसाइट्स देखे होंगे, but trust me this is the best if not one of my favourite. The reason is the reason is जो भी ऐसे वेबसाइट्स होते हैं जो बैकग्राउंड रिमूवल you know offer करते हैं, उसमें क्या होता है कि आप इमेज अपलोड कर दो, बैकग्राउंड तो अच्छे से रिमूव हो जाता है, बट फिर डाउनलोड करते वक्त वो रेस्ट्रिक्शन डाल देते हैं कि आप इसी साइज़ में या इस साइज़ से छोटे में ही आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, और आप और अगर आपको जो ओरिजिनल साइज़ है इमेज का उसमें डाउनलोड करना है तो आपको पेड वर्जन लेना पड़ेगा। और जो कम्प्लीटली फ्री होते हैं उनका बैकग्राउंड रिमूवल इतना अच्छा नहीं होता, बट लकीली इस वेबसाइट का जो बैकग्राउंड रिमूवल है वो बहुत अच्छा है और ये फ्री है। और बाय the way मैं जो भी टूल्स या वेबसाइट्स मेंशन करूँगा आज के वीडियो में सभी फ्री है। तो देखते हैं इसे यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले सिंपली आपको जाना है पिकविश डॉट कॉम पर, अपलोड पे क्लिक के आपका जो भी इमेज है उसे अपलोड करना है। तो मैं ये इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, क्लिक करूँगा ओपन पर, और बस दो या तीन सेकंड में बूम, बैकग्राउंड रिमूव करके आपको मिल जाएगा। और अगर आप जूम करके देख सकते हो, पैन करके भी, कि काफ़ी अच्छा इसने हमें बैकग्राउंड रिमूवल करके दिया है, जबकि मैंने स्पेसिफिकली हेयर्स भी है इसमें, इसलिए इसे सिलेक्ट किया था इस इमेज को, तो बहुत अच्छे से हमें मिल जाता है। और अगर आप सेटिस्फाई नहीं हो, आपको कुछ एडजस्टमेंट करने हैं, तो आप वो भी इसी टूल के ऊपर या इसी वेबसाइट पे कर सकते हो। डायरेक्टली इरेज टूल सेलेक्ट करना है, ब्रश साइज़ को हम लोग बड़ा कर देंगे, और मान लीजिए मुझे ये सिलेक्शन नहीं चाहिए, सही नहीं लग रहा है, तो मैं इसे इस तरीके से कम्प्लीटली ना निकाल दूंगा और ये हमारा जो सिलेक्शन है वो बहुत अच्छे से हमें मिल जाता है। फिर बस क्लिक करना है डाउनलोड पर, यहाँ पर मैं इसे सेलेक्ट कर दूंगा, इसे नाम दे देता हूँ टू, ठीक है। तो इसे ओपन करते हैं और साइड बाय साइड कंपेयर करते हैं हमारे ओरिजिनल इमेज के साथ। एंड बूम, आप देख सकते हो कि हार्डली आपको कुछ कंप्रेशन दिख रहा होगा। और अगर आप इस इमेज को यूज़ करना चाहो किसी भी डिज़ाइन के लिए तो यूज़ कर सकते हो। और हाँ, मैं पर्सनली रिकमेंड करूँगा कि अगर आप बैकग्राउंड रिमूवल कर रहे हो कोई भी थंबनेल के लिए या कोई छोटे मोटे काम के लिए या क्विकली आपको कुछ चाहिए करके, तो उसके लिए ये वेबसाइट सही है। आपको अगर प्रोफेशनली करना है एकदम हाई डिटेल बैकग्राउंड रिमूवल, तो वो आपको मैनुअली ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक वेबसाइट है जो आपको डेफिनेटली चेकआउट करनी चाहिए, स्पेशली अगर आप थंबनेल्स बनाते हो या मैट पेंटिंग्स बनाते हो जिसमें काफ़ी ज़्यादा बैकग्राउंड रिमूवल हमें करना पड़ता है, तो उसके लिए ये वेबसाइट सही होगा। तो नेक्स्ट जो वेबसाइट है वो है ये क्रोमा। यहाँ पर आपको काफ़ी अमेजिंग कलर कॉम्बिनेशन मिल जाएंगे। तो हमें बस जाना है इस वेबसाइट पर, क्लिक करना है जनरेट पर, और यहाँ पर हमें बहुत अमेजिंग कलर कॉम्बिनेशन मिल जाता है। अब इस वेबसाइट में अलग क्या है, कलर कॉम्बिनेशन वाले तो बहुत सारे वेबसाइट है, इसमें क्या है कि हमें टेक्स्ट के साथ, टेक्स्ट और बैकग्राउंड के साथ कलर कॉम्बिनेशन देखने मिलते हैं। तो स्पेसिफिकली अगर आप कोई मान लीजिए इंस्टाग्राम डिज़ाइन बना रहे हो, इंस्टाग्राम पोस्ट बना रहे हो और उसके लिए हम ज़्यादातर टेक्स्ट और बैकग्राउंड यूज़ करते हैं, तो उसके लिए आपको एक बहुत अच्छा आइडिया मिल जाता है, विजुअली देखने मिल जाता है कि अगर मैं ये कलर यूज़ करूँगा तो टेक्स्ट पे कैसा दिखेगा और बैकग्राउंड पे कैसा दिखेगा। और अगर आप चाहो तो इसे इन्वर्ट करके भी देख सक, देख सकते हो, तो you know you will get a better idea और एक अच्छा सेंस आपको मिलेगा कलर का। और ऐसी चीज़ें यूज़ करने से ना आपका कलर कॉम्बिनेशन का सेंस भी अच्छे से डेवलप होगा। और इस वेबसाइट पे और भी काफ़ी अलग अलग टूल्स हैं, जैसे कि यहाँ पर जाकर अगर मैं कोई पर्टिकुलर graphic design कर रहा हूँ या पोस्टर डिज़ाइन कर रहा हूँ जिसके लिए मुझे कलर कॉम्बिनेशन चाहिए या कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स मुझे जानने में थोड़ी डिफ़िकल्टी हो रही है, तो उसके लिए मैं इसका ये जो सेक्शन है पोस्टर वाला वो सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो यहाँ पर हमें ड्यूअल टोन कलर्स मिल जाते हैं, जिससे हम इस पर्टिकुलर कलर कॉम्बिनेशन को you know use कर सकते हैं, फेवरेट्स में सेव कर सकते हैं और फिर जब मैं फेवरेट पे क्लिक करूँगा तो हमें जो सेव्ड है फेवरेट में वो मिल जाएंगे। एंड फाइनली जो आता है ये कलर पैलेट वाला सेक्शन, यहाँ पर आपको बहुत सारे कलर पैलेट्स मिल जाएंगे। मैं ज़्यादातर जो टाइप वाला सेक्शन है उससे ही कभी कभार यूज़ करता हूँ, पहले ज़्यादा करता था, अभी तो मैं फ़िलहाल इतना नहीं करता। जो नेक्स्ट वेबसाइट है मेरे पास आपके लिए उसका नाम है फॉन्ट ड्रॉय डॉट कॉम। बहुत ही इंटरेस्टिंग वेबसाइट है, स्पेशली ये उन लोगों के लिए है जिन लोगों को टाइपोग्राफी में जिनका हाथ कमज़ोर है, जो लोगों को फॉन्ट कॉम्बिनेशन करने में, फॉन्ट के कॉम्बिनेशंस क्रिएट करने में डिफिकल्टी होती है, तो, तो उन लोगों के लिए ये वेबसाइट बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। इसमें क्या है कि आपको ना तीन सेक्शन मिलते हैं, हेडिंग, सबटाइटल्स और डिस्क्रिप्शन। तो मान लीजिए मैं एक इंस्टाग्राम डिज़ाइन बना रहा हूँ या कोई भी रैंडम डिज़ाइन बना रहा हूँ जिसमें मुझे एक टाइपोग्राफी का डिज़ाइन बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर जाकर मुझे बस जनरेट पे क्लिक करना है और यहाँ पर ये मुझे अलग अलग फॉन्ट की कॉम्बिनेशन देता जाएगा और जिस टाइप का डिज़ाइन है उसके हिसाब से मैं कोई भी कॉम्बिनेशन यहाँ पर सिलेक्ट कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर मुझे ये अच्छा लग रहा है तो मुझे मिल जाएगा कि ये जो हेडिंग फॉन्ट है इसमें मॉन्टेसराट यूज़ किया गया है, जो सबटाइटल फॉन्ट है उसमें यूज़ किया गया है कॉमरेंट, और जो डिस्क्रिप्शन है उसमें यूज़ किया गया है चीवो, जो कि बहुत ही अमेजिंग फॉन्ट है। तो बहुत अच्छे से, बहुत बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए मैं ऐसे ही डायरेक्टली फॉन्ट कॉम्बिनेशन क्रिएट करके इन्हें डायरेक्टली अपने डिज़ाइन में यूज़ कर सकता हूँ। और यहाँ पर इस वेबसाइट की सबसे बेस्ट चीज़ ये है कि यहाँ पर हमें ये स्लाइडर मिलता है। तो अगर इस स्लाइडर को मैं पूरी तरीके से लेफ्ट में लेके जाऊँ तो ये कहेगा वेरी सिमिलर, मतलब क्या होगा कि जो भी फॉन्ट ये सजेस्ट करेगा, जैसे मैं जनरेट पे क्लिक करता हूँ तो जो भी फॉन्ट्स ये सिलेक्ट करेगा वो आपस में काफ़ी ज़्यादा सिमिलर होंगे, ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट नहीं होगा उनमें। और अगर मैं इसे पूरी तरीके से लेफ्ट में ड्रैग करता हूँ हाई कॉन्ट्रास्ट में और फिर क्लिक करूँगा जनरेट पर, तो सभी फॉन्ट जो है वो बहुत ही हाई कॉन्ट्रास्ट फॉन्ट होंगे, मतलब अपने आप में काफ़ी अलग होंगे। तो depending on the kind of look you are looking for, kind of look, kind of design you are looking for, आप उस तरीके से अपने फॉन्ट्स जो है वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। और अच्छा सा आपका एक you know practice हो जाएगा अच्छे फॉन्ट कॉम्बिनेशन सेलेक्ट करने का। और अगर आप चाहो तो इसे इन्वर्ट कर सकते हो, जिससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि वाइट बैकग्राउंड पे ये जो ब्लैक फॉन्ट है वो कैसा दिखेगा। अगर आप चाहो तो डार्क बैकग्राउंड या ब्लैक बैकग्राउंड पे भी इसे देख सकते हो। सही, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। पहले तो मैं इसे बहुत यूज़ करने का। जो नेक्स्ट वेबसाइट है मेरे पास आपके लिए वो है ये कलर कॉम्बिनेशन के लिए बहुत ही अमेजिंग वेबसाइट है कलर माइंड। अब कलर पैलेट्स जनरेट करने वाले तो बहुत सारे वेबसाइट है, बट ये मेरी पर्सनल फेवरेट है क्योंकि इसमें जो कलर कॉम्बिनेशन मिलता है ना वो हमेशा मुझे अच्छे लगते हैं। ठीक है, बहुत सारे वेबसाइट में बहुत रैंडम कलर्स आते हैं, बट इसमें आप जब भी जनरेट पे क्लिक करोगे आपको बहुत अच्छे कलर कॉम्बिनेशंस यहाँ पर देखने मिल जाएंगे, जो ट्रेंडी भी लगते हैं, फ्रेश लगते हैं और मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है। अगर आप चाहो तो यहाँ पर इमेज पे क्लिक करके कोई भी इमेज अपलोड कर सकते हो और वो उसके हिसाब से आपको कलर पैलेट दे देगा। जैसे कि मैं अभी के लिए ये इमेज अपलोड कर दूंगा तो इस इमेज के बेसिस पे वो एक कलर पैलेट बनाएगा और आपको मिल जाएगा। तो अगर कहीं से आप ऑनलाइन रेफरेंस लेते हो और उस रेफरेंस इमेज का आपको कलर पैलेट चाहिए तो वो आप यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। और फाइनली जो लास्ट मेरे पास आपके लिए टूल है, ये वेबसाइट है, जो भी आप कहना चाहो, वो है ये let's enhance dot I O. इसमें क्या होता है कि बहुत बार हमें कोई इमेज अच्छा लगता है गूगल से। वैसे तो आपको गूगल से इमेजेस यूज़ नहीं करने चाहिए, बट मान लीजिए आपको कोई इमेज अच्छा लगा और वो इमेज की जो साइज़ है वो बहुत छोटी है, आपको एनलार्ज करना है उसे, तो वो आप इस टूल के मदद से कर सकते हो और जो रिजल्ट्स आते हैं वो भी काफ़ी अच्छे होते हैं। तो चलिए इसे ट्राई करते हैं। तो मैं अभी ट्राई फॉर फ्री पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर जाकर मेरे पास ये स्पाइडरमैन का इमेज है जिसकी साइज़ है 350 बाय 445, जो कि रिलेटिवली बहुत ही छोटी साइज़ है। ठीक है, तो मुझे बस इस पर ऐड कर देना है। यहाँ पर कुछ ऑप्शंस है जिसे हम कुछ छेड़छाड़ नहीं करेंगे, सीधा जाएंगे यहाँ पर और क्लिक करेंगे स्टार्ट प्रोसेसिंग पर। कुछ सेकेंड्स या मिनट लेगा ये इसे प्रोसेस करने के लिए।
And boom, it is ready. जैसा कि आप देख सकते हो बिफोर इसका जो साइज़ था वो था 350 बाय 445, अभी इसका साइज़ डबल हो चुका है, मतलब 350 का डबल दैट इज़ 700 एंड 445 का डबल दैट इज़ 890। तो चलिए इसे डाउनलोड करते हैं, इसे मैं नाम दे दूंगा, ठीक है, स्पाइडरमैन 2। और अब इसे मैं ओपन करता हूँ और जो ओरिजिनल इमेज था उससे भी मैं साइड बाय साइड ओपन कर लूँगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो जो ओरिजिनल इमेज का साइज़ था वो था 300, जो कि इतना छोटा था, और जो हमने अभी डाउनलोड किया है, एनलार्ज किया है, वो है 700 का। और देख सकते हो कि जो डिटेल्स है वो बहुत अच्छे से प्रिजर्व है, और मैंने ये जूम आउट नहीं किया है बाय द वे, ये ओरिजिनल साइज़ ही उसकी इतनी है। जैसे कि अगर मैं इस इमेज को बड़ा कर दूँ इसके कंपेयर में, आप देख सकते हो जो ओरिजिनल इमेज था वो ये था, और जो हमें बाद में मिला है एनलार्ज करके वो ये रिजल्ट मिला है। जो सो जो डिटेल्स है वो बहुत अच्छे से प्रिजर्व है, और एनलार्जिंग के लिए ये one of the best tools है मेरे हिसाब से। So that is a wrap guys, I hope आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा यार तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। एम करता है 2000 लाइक्स के लिए इस पर्टिकुलर वीडियो पे, थोड़ा एम बढ़ा देते हैं, हमेशा 1000 बोलता हूँ, इस बार 2000 मांग रहा हूँ, प्लीज़ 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 कर देना, काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होऊंगा मैं अगर ये वीडियो 2000 लाइक्स क्रॉस करता है। और अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हो तो यार सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर देना, ताकि मैं जब कभी भी न्यू वीडियोज़ अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। वैसे मैं प्लान कर रहा हूँ कि यही डे फिक्स कर दूँ, मंडे को दोपहर 2 बजे हमेशा हर वीक वीडियो अपलोड करूंगा, ठीक है। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.